हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो जो भी साथी चैनल पर नए हैं पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको घर बैठे सारी अपडेट आराम से मिलती रहे। तो चलिए देर नहीं करेंगे, स्टार्ट करेंगे आज की वीडियो को। जो सबसे पहली अपडेट है वो अभिभावकों के लिए है, जिनके बच्चे जो है स्कूलों में पढ़ने जाते हैं। कहीं ना कहीं अब की बार उन लोगों के जो जेब है उस पर खर्चे जो है ज़्यादा हो सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें लिखा है कि स्कूलों ने पाँच के बजाय तीस प्रतिशत तक बढ़ा दी है फीस। जैसा कि आपको पता है कि अभी कुछ दिन पहले ही शासन से आदेश पारित हो चुका है कि स्कूल जो है अब की बार अपनी फीस को बढ़ा सकते हैं। इसका रीजन यही था क्योंकि पिछले दो साल से जो स्कूल थे उन्होंने एक भी रुपए जो है इस जो है फीस में बढ़ोतरी नहीं की, तो अब की बार जो है फीस की बढ़ोतरी की गई। ऐसे में जो उन लोगों को जो फीस की बढ़ोतरी पाँच प्रतिशत से लेकर दस प्रतिशत तक करनी थी, वहीं पर इन स्कूल वालों ने मनमानी तरीके से तीस तीस फीसदी तक फीस जो है बढ़ा दी है। इसमें लिखा है कि शहर के अधिकांश स्कूलों ने पाँच की बजाय तीस फीसदी तक फीस बढ़ा दी है। शहर के एक प्रमुख स्कूल ने पिछले साल यूकेजी का त्रैमासिक शुल्क अट्ठावन सौ रुपये लिया, इस बार फीस को बढ़ाकर अड़सठ सौ कर दिया, यानी पूरे पूरे जो है एक हजार रुपये जो है बढ़ा दिए हैं। इसी तरह शहर के टॉप स्कूल में शामिल अन्य विद्यालय ने पिछले साल पहली कक्षा में शुल्क पचासी सौ रुपये मासिक लिए, इस बार स्कूल ने दस हजार से अधिक शुल्क जमा करने का फरमान अभिभावकों को सुना दिया है। यह सिर्फ उदाहरण मात्र है। शहर के ज़्यादातर कॉन्वेंट मिशनरी के साथ साथ अन्य स्कूलों ने फीस पर ऐसे झटका दिया है कि अभिभावकों का बीपी बढ़ने लगा। तो बिल्कुल सही बात है, एक एक हज़ार डेढ़ डेढ़ हज़ार रुपये अगर महीने फीस बढ़ जाएंगे तो फिर दिक्कत तो हो ही जाएगी। यहाँ पर लिखा है कि दस हज़ार से ज़्यादा शुल्क जमा करने पर फरमान भेज रहे हैं। पचहत्तर सौ रुपये प्रति माह तक स्कूलों की जो है तक कर दी है स्कूलों ने फीस। वहीं पर जो है संजय तोमर जो कि नपसा के अध्यक्ष हैं, इन्होंने क्या कहा, इसने उन्होंने कहा है कि फीस वृद्धि का मामला अभी न्यायालय में लंबित है। स्कूल एसोसिएशन की ओर से कम से कम दस प्रतिशत फीस वृद्धि की मांग की गई क्योंकि एक्ट के अनुसार इतनी फीस वृद्धि की जा सकती है। दो साल से स्कूलों ने फीस वृद्धि नहीं की है, ऐसे में फीस बढ़ाना जरूरी है। वहीं पर डॉक्टर सुशील गुप्ता जो अध्यक्ष हैं अप्सा के, इन्होंने भी बताया है कि सभी स्कूल अधिकतम दस प्रतिशत ही बढ़ा फीस बढ़ा रहे हैं क्योंकि सरकार ने सीपीआई और पिछले शुल्क के अधिकतम पाँच प्रतिशत की शुल्क वृद्धि के आदेश दिए हैं। ऐसे में हम लगभग बारह प्रतिशत शुल्क वृद्धि कर सकते हैं, फिर भी अधिकतम दस प्रतिशत की जो है वृद्धि कर रहे हैं, तो यहाँ पर बताया गया है। वहीं पर हम बात कर लेते हैं अगली अपडेट की, और अगली एक बड़ी अपडेट है rrb ntpc को लेकर के। जैसा कि आपको पता है कि सीबीटी वन परीक्षा का रिजल्ट आया, फिर बहुत ज़्यादा बवाल हुआ, उसके बाद में दोबारा जो है रिजल्ट आया संशोधित होकर, और अब जो है बीस गुना अभ्यर्थी बुलाए गए हैं। ऐसे में cbt 2 परीक्षा को लेकर के यहाँ पर कार्यक्रम के बारे में बताया गया है। इन्होंने कहा कि नौ और दस मई को होगी rrb ntpc लेवल टू की परीक्षा। रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी ने नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी के लिए कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा द्वितीय cbt 2 की तिथि जारी कर दी है। नौ और दस मई को परीक्षा होगी। हालांकि इस परीक्षा में वेतन स्तर चार और छह के लिए शॉर्टलिस्ट अभ्यर्थी ही शामिल होंगे। यहां पर बताया गया कि नौ मई और दस मई को जो परीक्षा होगी उसमें चार और छह यानी जो लेवल चार और लेवल छह जिन लोगों ने जो है यहां पर पास किया उन्हीं की परीक्षा होगी। बाकी जो आपके दो हैं, तीन हैं, पांच हैं, इनकी जो है डेट बाद में घोषित की जाएगी, अभी उसकी डेट नहीं आई है। आरआरबी इलाहाबाद के खाते में चार हजार तीस पद हैं। प्रथम चरण की परीक्षा सात चरणों में अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार बीस से इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस के बीच हुई। चौदह जनवरी दो हज़ार बाईस को रिजल्ट जारी हुआ था, लेकिन रिजल्ट को लेकर छात्रों ने जमकर आंदोलन किया। ऑनलाइन व कैंप में परीक्षार्थियों ने अपनी समस्या बताई, तो उसी आधार पर तीस मार्च दो हज़ार बाईस को रिवाइज रिजल्ट जारी हुआ। इसमें शॉर्टलिस्ट हुए परीक्षार्थियों को अब अगले चरण की परीक्षा में शामिल होने के लिए तिथियों की घोषणा हुई है। प्रयागराज में ntpc के 4030 पदों के लिए 20 गुना अभ्यर्थी अस्सी हज़ार छह सौ बत्तीस cbt 2 के लिए चयनित हुए हैं। वेतन स्तर छह में कॉमर्शियल अप्रेंटिस और स्टेशन मास्टर के कुल 516 पद हैं, जिसके सापेक्ष दस हज़ार तीन सौ बाईस परीक्षार्थी जो है शॉर्टलिस्ट हुए हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं। और आर ए जमाली जो कि चेयरमैन है आरआरबी इलाहाबाद के, उन्होंने बताया कि 9 और 10 मई को लेवल 2 परीक्षा होगी। इसमें चौथे व छठवें वेतन स्तर के लिए शॉर्टलिस्ट अभ्यर्थी हिस्सा ले सकेंगे। वेतन स्तर 2, 3 व 5 की परीक्षा तिथियों की घोषणा जल्द की जाएगी। इसकी अपडेट के लिए अभ्यर्थी आधिकारिक वेबसाइट को चेक करते रहें। बट आपको आप जो है इनकी आधिकारिक वेबसाइट चेक करने की जरूरत नहीं है। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप लोगों को यहीं से ही सारी अपडेट आपको मिल जाएगी। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। वही बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि आयोग ने 3 भर्तियों का जारी किया कटाव। प्रतियोगी छात्रों की ओर से इलाहाबाद हाईकोर्ट में दाखिल की गई थी याचिका। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने बुधवार को 3 भर्तियों में शामिल हुए अभ्यर्थियों के प्राप्तांक व कटाफ अंक जारी कर दिए हैं। इसे जारी कराने के लिए अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी। कोर्ट ने आयोग से कटाफ जारी करने के संबंध में जानकारी मांगी थी, जिसके जवाब में आयोग की ओर से 12 अप्रैल को हुई सुनवाई में कोर्ट को बताया गया था कि वह पीसीएस 2019-20 और आरओ आरओ की प्रारंभिक परीक्षा का कटाफ 2 सप्ताह में ऑनलाइन जारी कर देगा। कोर्ट ने आयोग के जवाब पर संतुष्ट होते हुए याचिका निस्तारित भी कर दी थी। उसी क्रम में बुधवार को आयोग ने भर्ती परीक्षाओं का कटाफ जारी कर दिया है। गौरतलब है कि प्रतियोगी छात्र तीनों भर्तियों के प्राप्तांक व कटाफ अंक जारी करने की मांग लंबे समय से कर रहे थे। हालांकि यहाँ पर बात यह हुई कि बहुत सारी जो भर्तियां थी उनके कटाफ जारी नहीं कर रहा था उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, जिसको लेकर कुछ छात्र जो है इलाहाबाद हाईकोर्ट चले गए, ठीक है, अपनी याचिका डाल दी और याचिका में जो सुनवाई हुई बाद में जो है आयोग ने 2 हफ्ते का समय मांग लिया और कल जो है इन लोगों ने जो है कटाफ को जारी कर दिया है। तो एक बड़ी अपडेट है। यहाँ पर और भी चीजें लिखी हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। कटाफ और प्रांताप न जारी करने पर हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी। इस मामले में मंगलवार को सुनवाई हुई। तो यहाँ पर मेन चीज वही है जो हमने आपको बता दिया है और किस किस भर्ती का कटाफ जारी हुआ आप देख सकते हैं। आयोग की ओर से कोर्ट को बताया गया कि जल्दी इसे जारी कर देगा। साथ ही आयोग की ओर से समस्त ब्यौरा जारी करने के लिए 2 सप्ताह का समय मांगा गया। इसके बाद बुधवार को आयोग ने पीसीएस, एसीएफ, आरएफओ प्रारंभिक परीक्षा 2020, पीसीएस, एसीएफ, आरएफओ प्रारंभिक परीक्षा 2019, आरओ आरओ परीक्षा 2016 के समस्त अभ्यर्थियों का प्राप्तांक व कटाफ जो है यहाँ पर जारी कर दिया गया है। तो 3 बड़ी भर्तियों के कटाफ जारी हुए हैं। वहीं पर हम बात करते हैं daroga bharti को लेकर के, तो daroga bharti की शारीरिक मानक परीक्षा 19 से उप निरीक्षक लिपिक संवर्ग के जो तेरह सौ उनतीस पद आए थे उन सभी की जो है शारीरिक मानक परीक्षा 19 अप्रैल से होगी, यहाँ पर बताया गया है। और दस्तावेजों की जांच व शारीरिक मानक परीक्षा होगी 19 अप्रैल से। यदि किसी अभ्यर्थी का प्रमाण पत्र फर्जी पाया जाता है तो उसका आवेदन निरस्त कर विधिक कार्रवाई भी होगी। परीक्षा के लिए चयनित अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र 16 अप्रैल को भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे। या भर्ती उप निरीक्षक गोपनीय के दो सौ पंचानवे पदों, उप निरीक्षक गोपनीय सतर्कता के बीस पदों, उप निरीक्षक लिपिक के छह सौ चौबीस पदों, उप निरीक्षक लिपिक सतर्कता के बत्तीस पदों व उप निरीक्षक लेखा के तीन सौ अट्ठावन पदों के लिए। तो जो भी साथी ने इन फॉर्म को डाला था उन्होंने क्लियर किया है। अब उन लोगों की जो शारीरिक मानक परीक्षा है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, वो 19 तारीख से आप लोगों की जो है स्टार्ट कर दी जाएगी। वहीं पर आते हैं अगली बड़ी अपडेट यानी एडेड जूनियर हाई स्कूल की भर्ती को लेकर, जिसका रिजल्ट नवंबर में आ चुका। उसके बाद में लग तकरीबन जो है पाँच से छः महीने हो गए, इस पर अभी कोई कार्यक्रम घोषित नहीं हुआ, ना इसकी आगे की कोई कार्रवाई बढ़ी। ऐसे में जो है इसकी जांच भी भर्ती की शुरू हो गई है। लिखा है अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड जूनियर हाई स्कूल की भर्ती परीक्षा दो इक्कीस पर गड़बड़ियों के आरोप हैं। सैकड़ों अभ्यर्थियों की शिकायतों के निस्तारण के लिए शासन ने बड़ी पहल की है। जिस कक्षा में भर्ती परीक्षा की ओएमआर सीट व अन्य अभिलेख रखे हैं, उनका ताला खोला जाएगा। इसके लिए समिति गठित करने के निर्देश दिए गए हैं। उसके बाद आरोपों की जांच होगी। एडेड जूनियर हाई स्कूल में पंद्रह सहायक अध्यापक व तीन सौ नब्बे प्रधानाध्यापकों के पद रिक्त हैं। इन पदों पर भर्ती की लिखित परीक्षा सितंबर दो हज़ार इक्कीस में कराई गई थी और उसका परिणाम पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को जारी हुआ। कई अभ्यर्थियों ने परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव से लेकर शासन तक प्रत्यावेदन दिया कि ओएमआर सीट के मूल्यांकन में गड़बड़ी की गई है। जवाब न मिलने पर हाईकोर्ट में बड़ी संख्या में याचिकाएं हुई और कोर्ट ने इस पर जवाब मांगा है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने शासन को इस संबंध में 20 दिसंबर को प्रस्ताव भेजा है। अब शासन ने निर्देश दिया कि भर्ती परीक्षा की मूल ओएमआर सीट कोठार में रखी गई है, उसके ताले की चाबी तत्कालीन सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी के पास है, जो यूपी टेट में पेपर लीक होने के कारण गिरफ्तार हुए और जेल में निरुद्ध हैं, इसलिए अभ्यर्थियों के प्रत्यावेदन का परीक्षण नहीं हो पा रहा है। ठीक है, आप लोगों को पता होगा कि जो यूपी टेट के जो पीएनपी सचिव थे वो गिरफ्तार हुए तो चाबी उन्हीं के पास ही, तो अब चाबी लाई जाएगी, फिर जांच कराई जाएगी, यानी कि ये भर्ती अब लंबे समय के लिए जाने वाली है। आप लोग ये समझ लीजिए इस चीज को। चलिए, वहीं पर और भी अपडेट है, यानी उसी से मिलता जुलता है कि एडेड junior bharti इक्कीस के विवादों का होगा निपटारा। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में शिक्षा भर्ती दो हज़ार इक्कीस के परिणाम को लेकर हुए विवादों का जल्द निपटारा होगा। तकरीबन 600 से 700 अभ्यर्थियों ने प्रत्यावेदन देकर परीक्षा में कम अंक मिलने के आरोप लगाए हैं। 40 से 50 अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट में याचिकाएं की है। टीटी पेपर लीक के बाद गिरफ्तार परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय के पूर्व सचिव संजय उपाध्याय ने उपाध्याय के पास जो है चाबी थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वही मेन अपडेट है जो हम लोगों ने अभी अभी देखा है। ठीक है, तो यही बताया गया कि संजय उपाध्याय के पास चाबी है, वो चाबी लिया जाएगा, कोठार खोला जाएगा, फिर से जो है जो आ, मूल जो ओएमआर है उसको देखा जाएगा, उसकी जांच की जाएगी। ठीक है, चलिए तो ये रही आज की अपडेट। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए, ताकि अगर कोई अपडेट आती है तो आप सभी लोग को अपडेट आपको समय से मिल सके। ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।